नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, पिछले एक वीडियो में हमने बात किया था admixtures के बारे में और हमने ये देखा था कि एस पी ट्वेंटी थ्री में जो है वाटर सीमेंट का क्या रेशियो होना चाहिए और हमने Abraham's लॉ के हिसाब से ये भी देखा था कि जैसे जैसे हम water cement ratio increase करते हैं वैसे वैसे जो हमारा स्ट्रेंथ रिड्यूस करता है। इसका मतलब ये हुआ कि water cement ratio हमारे क्वालिटी कंट्रोल के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, जिसको कभी भी मिस नहीं करना चाहिए। और अगर आपने water cement ratio को साइट पे कंट्रोल कर लिया एज ए साइट इंजीनियर या एज ए साइट मैनेजर, तो आपने अपना काम जो है सेवेंटी परसेंट आपका क्वालिटी कंट्रोल सिर्फ और सिर्फ water cement ratio से ही कंट्रोल हो जाएगा। तो एस पी ट्वेंटी थ्री में ये बहुत क्लियर कट गाइडलाइंस था कि वन ग्राम ऑफ सीमेंट के लिए हमें कितना वाटर यूज करना है, point two five three gram of water, ठीक है ना। सिर्फ इतना यूज करना है हाइड्रेशन के लिए और इतना ही जो है पानी लगता है हमारा एक ग्राम सीमेंट को हाइड्रेशन के लिए point two five three gram water सिर्फ लगता है। उसके बाद हम जितना भी पानी डालेंगे वो हमारा वेस्टेज जाएगा और अगर वही वेस्टेज हमें कंट्रोल करना है उसी को हम कहते हैं water cement ratio का कंट्रोल। अब जो है देखिए, हमने इस पहले वीडियो में भी बात किया था कि सीमेंट में जो है कौन-कौन से मेन कंपोनेंट होते हैं सीमेंट के। एक है सीमेंट, फिर है आपका एग्रीगेट, ठीक है, फिर आपका आ गया सैंड और वाटर। हमारे Concrete के यही चार कंपोनेंट हैं। इन्हीं चारों के बेस पे हम एक मिक्स डिजाइन तैयार करते हैं और उस मिक्स डिजाइन का एक डिजायर्ड स्ट्रेंथ होता है जिसको हम एफ सी के बोलते हैं और उसकी एक वर्केबिलिटी होती है। उसमें एक water cement ratio भी आपको दिया होता है कि कितना एक क्यूबिक मीटर में कितना पानी हमें डालना है। अब अगर हमारा, हम अगर अपनी Concrete का प्रॉपर्टी को चेंज करना चाहें, क्यों चेंज करना चाहेंगे? क्योंकि मान लीजिए आपका जो प्लांट है वो आपके साइट से इतना दूर है कि आपको आने में दो घंटा लगता है, तो आपको सेटिंग टाइम बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि आपकी सेटिंग टाइम जो है Concrete की तीस मिनट होती है। तो तीस मिनट से ज्यादा अगर आपको ट्रांजिट में लग रहा है आपके ट्रांजिट मिक्सर को, तो उस केस में आपको सेटिंग टाइम बढ़ानी पड़ेगी। अगर आप कोई अंडर वाटर स्ट्रक्चर में काम कर रहे हैं तो आपको सेटिंग टाइम घटानी पड़ेगी, क्योंकि आपको, आप ये चाहेंगे कि जैसे ही आपने Concrete डाल दिया वो सेट हो जाए। इसी तरह अगर आप, आपको वर्केबिलिटी ज्यादा चाहिए, ठीक है ना, और आपको पानी कम डालना है, तो आपको कुछ ऐसे admixture यूज करने पड़ेंगे जो कि आपके water cement ratio को कंट्रोल करते हैं। तो कहने का मतलब है कि admixture क्या है, admixture जो है कंस्टिट्यूएंट है Concrete का, जो कि हमें एक डिजायर्ड फिजिकल प्रॉपर्टी प्रोवाइड करता है।
अब मैंने पिछले उसमें भी बताया था कि Admixture जो है इसके, इसकी प्रॉपर्टीज I S nine one zero three में, हमारा I S nine one zero three में ये बहुत क्लियरली जो है मेंशन्ड है कि हमारे पास जो है चार तरह के, बेसिकली दो तरह के admixtures होते हैं। एक होता है आपका, ये मैं एकेडमिक, अ, पॉइंट ऑफ व्यू से आपका बताऊं, एक होता है मिनरल Admixture और दूसरा होता है केमिकल Admixture. ठीक है दोस्तों, तो ये आपका कई बार क्वेश्चन क्वेश्चन में आ जाता है, हालांकि प्रैक्टिकली इसका यूज बहुत है। मिनरल admixtures में हम मेनली क्या यूज करते हैं, फ्लाई एश, फ्लाई एश या सिलिका फ्यूम। ठीक है, इसका हम मिनरल Admixture में यूज करते हैं क्योंकि फ्लाई एश जो है वो ग्रीन बिल्डिंग्स में भी यूज होता है और कभी-कभी क्या होता है, आप बैचिंग प्लांट में थर्टी परसेंट तक फ्लाई एश अलाउड रहता है Concrete में मिक्स करने के लिए। मतलब अगर आप ओपीसी सीमेंट यूज कर रहे हैं फोर्टी थ्री ग्रेड या फिफ्टी थ्री ग्रेड या सिक्सटी थ्री ग्रेड ओपीसी सीमेंट आप यूज कर रहे हैं तो आप थर्टी थ्री, थर्टी परसेंट तक फ्लाई एश यूज कर सकते हैं, उसको फ्लाई एश Concrete बोला जाता है। तो ये मिनरल Admixture है। दूसरा होता है केमिकल Admixture. तो हम जो Admixture की बात कर रहे हैं वो केमिकल Admixture है। इसमें मिनरल Admixture इसमें और भी एक दो चीज आते हैं, जैसे आपका राइस हस्क आ गया, ठीक है ना, कभी-कभी राइस हस्क का यूज कर सकते हैं। तो केमिकल Admixture में हमारा I S nine one zero three चार तरह के Admixtures को डिफाइन करता है। पहला है एक्सीलरेटिंग, एक्सीलरेटिंग Admixture, दूसरा है रिटार्डिंग, ठीक है, तीसरा है आपका वाटर रिड्यूसिंग, ठीक है ना, और चौथा है आपका एयर इंट्रेनिंग। अब हम एक एक करके इसके बारे में बात करेंगे कि कौन-कौन सा Admixture है, उसको कितना डालना चाहिए और जो है इसकी कौन-कौन से अभी मार्केट में कौन-कौन से अच्छे ब्रांड्स के जो है Admixture अवेलेबल हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो एक्सेलरेटिंग admixtures के बारे में आप जानते हैं कि एक्सेलरेटिंग Admixture का मतलब है कि जो आपका सेटिंग टाइम को जो है घटा देता है, मतलब हाइड्रेशन का प्रोसेस को एक्सिलरेट कर देता है। मतलब जैसे आपको अंडर वाटर स्ट्रक्चर्स में यूज करना है या आपको कहीं पे मान लीजिए ऐसी जगह में यूज करना है जहां आप चाहते हैं कि तुरंत जो है आपका सेट हो जाए Concrete, तो उस केस में हम एक्सीलरेटिंग Admixture यूज करें। दूसरा आपका आता है रिटार्डिंग Admixture. तो रिटार्डिंग Admixture क्या करता है, उस सेटिंग टाइम को डिले करता है। उसके लिए हम जिप्सम यूज करते हैं, आप जानते हैं जिप्सम। तीसरा जो <clears throat> इंपॉर्टेंट है वो है वाटर रिड्यूसिंग, वाटर रिड्यूसिंग जिसके बारे में हम बात करते हैं। और ये वाटर रिड्यूसिंग Admixture क्या करेगा, आपका Water Cement Ratio को कंट्रोल करेगा। इसीलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है और इसका अक्सर हम जो है साइट में यूज करते हैं। देखिए एक्सिलरेटिंग Admixture और रिटार्डिंग ये बहुत स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज होता है, ठीक है ना। लेकिन वाटर रिड्यूसिंग Admixture का आप यूज कहीं भी कर सकते हैं, जहां भी आपको स्ट्रेंथ ज्यादा चाहिए। आप चाहते हैं कि हमको कम सीमेंट डाल के ज्यादा स्ट्रेंथ आ जाए या हम Water Cement Ratio को कंट्रोल करना है, तो ये दो तरह के होते हैं। एक होता है plasticizer, plasticizer और दूसरा होता है superplasticizer, ठीक है। आपका plasticizer जो है ये आपका टेन परसेंट तक Water Cement Ratio को कम कर देता है और superplasticizzer ट्वेंटी परसेंट। अब ये क्या होता है इसको थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं। मान लीजिए आपने एक मिक्स डिजाइन कराया, ठीक है ना। मान लीजिए आपने एक मिक्स डिजाइन कराया M30 का, ठीक है। अब इसमें मान लीजिए आपका सीमेंट इसने दिया मान लीजिए सेवन पॉइंट फाइव बैग्स, ठीक है ना, यानी three hundred seventy five K G, suppose three seventy five K G, ठीक है। सेवन पॉइंट फाइव बैग्स मतलब थ्री सेवेंटी फाइव के जी। अच्छा, वाटर आपका इसमें है मान लीजिए एक क्यूबिक मीटर, ये वन मीटर क्यूब का है डिजाइन, तो एक मीटर क्यूब में आपका सीमेंट चाहिए थ्री सेवेंटी फाइव के जी और वाटर चाहिए मान लीजिए आपका वन सेवेंटी लीटर, सपोज ऐसा मैं मान लेता हूं, ठीक है ना। तो क्या है इसको समझते हैं उस एग्जाम्पल से, आपको ज्यादा क्लियर होगा। मान लीजिए आपका आपने M30 design किया, ठीक है। इसमें क्या है आपका सीमेंट मान लीजिए थ्री सेवेंटी फाइव के जी लगा, ठीक है ना, आपके मिक्स डिजाइन में, और वाटर है आपका 160 लीटर। यानी आप बाकी सैंड और एग्रीगेट भी है, सैंड एग्रीगेट ये सब भी है, ठीक है ना, हम ये दोनों चीज पे कंसंट्रेट करते हैं। तो मान लीजिए 375 केजी आपको सीमेंट लग रहा, लगना है और वाटर लगना है आपको 160 लीटर। अब आप चाहते हैं कि 160 लीटर वाटर नहीं लगे, मेरे को कितना चाहिए? मैं चाहता हूं कि 120 लीटर मैं वाटर डालूं, ठीक है ना, इसमें 120 लीटर वाटर मैं चाहता हूं डालना, ठीक है, 120 लीटर वाटर डालना चाहता हूं 1 क्यूबिक मीटर Concrete में, 1 मीटर क्यूब में, ठीक है, मतलब तीन सौ सब, तीस, थ्री सेवेंटी फाइव के जी का सीमेंट में मैं 120 लीटर डालना चाहता हूं। तो अब मेरे को क्या होगा, जैसे ही मैं पानी का क्वांटिटी कम करूंगा वर्केबिलिटी कम हो जाएगी। अगर आप पंप में यूज कर रहे हैं Concrete तो आपका पंप में Concrete फ्लो नहीं करेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे ही मैं वाटर रिड्यूस करूंगा मेरी वर्केबिलिटी कम हो जाएगी, यानी मेरे को वर्केबिलिटी बढ़ानी पड़ेगी। तो वर्केबिलिटी बढ़ाने के लिए, ठीक है ना, वर्केबिलिटी बढ़ाने के लिए कितना बढ़ाना पड़ेगा वर्केबिलिटी, जो कि हमारे मिक्स डिजाइन में है और जो कि 160 लीटर के इक्विवेलेंट हो, मतलब हम एक सिक-, 160 लीटर पानी नहीं डाल रहे हैं, हम 160 लीटर का इक्विवेलेंट जो वर्केबिलिटी है उतना वर्केबिलिटी अचीव कर रहे हैं 120 लीटर पानी डालने के। तो हमको क्या डालना पड़ेगा, Plastisizer, ठीक है ना, Plastisizer. अब आप चाहिए कि नहीं मैं 120 नहीं डालूंगा, मैं 110 लीटर डालूंगा, ठीक है ना, आप और कम करना चाह रहे हैं पानी को, तो क्या डालना पड़ेगा, Superplasticizer, ठीक है दोस्तों। तो Superplasticizer और plasticizer और Superplasticizer का यही डिफरेंस है कि plasticizer लगभग लगभग 10% आपका वाटर को रिड्यूस करता है और Superplasticizer लगभग लगभग 20%। मैं लगभग की बात कर रहा हूं क्योंकि ये मिक्स डिजाइन के हिसाब से थोड़ा बहुत चेंज होता है, जो आपके मिक्स डिजाइन में आएगा वही होगा। तो ये आप समझ गए कि plasticizer और Superplasticizer क्या करता है, हमारा जो है water cement ratio को कंट्रोल करता है। अब सवाल है कि ये कितना डालना चाहिए एक मीटर क्यूब में। वैसे तो मिक्स डिजाइन में रहता है, लेकिन हमारा जो इंडियन स्टैंडर्ड है I S 456, ठीक है ना, इसमें बहुत क्लियर कट गाइडलाइंस है कि हम जो है कितना डालेंगे। तो इसमें आपका दिया है रेड-, रिड्यूसर, ठीक है ना, और आपका plasticizer और Superplasticizer, तीनों का क्वांटिटी इसने दे दिया है कि इसमें हम कितना जो है वो डालेंगे। तो इसमें है कि <clears throat> 1% और 2%, Plasticizer 1% और Superplasticizer 2% of the ये आप देखिए 456 का जो आपका इसमें आ रहा है, इसमें बहुत क्लियर है कि वन परसेंट या टू परसेंट ऑफ क्या, of the cementitious material, cementitious material इसमें लिखा है। सीमेंटेशियस मटेरियल मतलब क्या हुआ, सीमेंट या फ्लाई एश। अगर आप फ्लाई एश Concrete यूज कर रहे हैं, जैसे बेचिंग प्लांट में हम लोग करते हैं, जैसे मैंने अभी कहा कि ग्रीन बिल्डिंग्स के लिए ये मैंडेटरी है कि तीन परसेंट फ्लाई एश जो है आपका ओपीसी में यूज करना है। तो अगर आप फ्लाई एश यूज कर रहे हैं या फ्लाई एश सीमेंट यूज कर रहे हैं, फ्लाई एश सीमेंट में भी लगभग लगभग बीस से पच्चीस परसेंट फ्लाई एश होता है। तो अगर आप ये यूज कर रहे हैं तो या तो सीमेंट प्लस फ्लाई एश दोनों सीमेंटेशियस मटेरियल है, तो उसका एक परसेंट plasticizer के केस में और दो परसेंट superplasticizers केस में इतना ही यूज करना है। उसके अलावे अगर आपका मिक्स डिजाइन में लगभग लगभग इतना ही आएगा, लेकिन अगर मिक्स डिजाइन में जो भी आता है, हो सकता है आपका टू परसेंट की जगह वन पॉइंट नाइन परसेंट आए, तो वो that is the approximate quantity और वो लिमिटिंग वैल्यू है, लेकिन आपका जो भी मिक्स डिजाइन में आएगा वो आप कर सकते हैं। अब सवाल ये है कि जो है admixtures, देखिए मार्केट में बहुत तरह के admixtures आपको मिल जाएँगे, ठीक है ना। तो कौन सा admixture यूज करना चाहिए? अभी जैसे आपका आएगा PIDILITE, ठीक है, PIDILITE का admixture यूज कीजिए, अच्छा होता है। दूसरा आपका आएगा CICO, ठीक है ना, फिर आएगा सिक्का, ठीक है ना, फिर आएगा आपका KRYTON, ठीक है ना, ठीक है। तो इस तरह के बहुत सारे admixture आते हैं। अभी आपका वो भी आ रहा है नेरोलैक, नेरोलैक प्रेमा करके आता है, प्रेमा, नेरोलैक प्रेमा आप यूज कर सकते हैं। और भी कई सारे ब्रांड है, लेकिन सबसे अच्छा आप PIDILITE कीजिए या CICO यूज कीजिए या सिक्का यूज कीजिए, तीनों बहुत अच्छा ब्रांड है। यह भी बहुत अच्छा ब्रांड है, इसका भी यूज आप कर सकते हैं। तो लेकिन क्वांटिटी आपको जो है 456 के हिसाब से रखना है और जो है Concrete में water cement ratio को कंट्रोल करना बहुत ही जरूरी है दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।